हेलो दोस्तो अपना ब्यूटी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा उपाई बताने वाली हूँ जिसको इस्तमाल करने से अगर आपके चहरे पे या शरीर पे कोई भी दाग धब्बे हैं पिंपल्स के दाग धब्बे हैं या फिर जाईया हैं या फिर कहीं कटे हुए का निशान है तो इसे मात्र साथ दिनों में इस्तमाल करने से आपको फर्क नजर आने लगेगा हर कोई चाहता है उसका फेस विल्कुए क्लीन और क्लियर दिखें कोई भी दाग धब्बा ना हो तो आप इसे ट्राय करके देखें आपको इससे जरूर फायदा होगा और साथ ही ये एक घरे लूप चार है जिसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है तो इस वीडियो को देखने से पहले दोस्तों अपना ब्यूटी चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी क्लिक कर ले जिससे कि आप चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस्ता कर सकें तो आईए आप शुबू करते हैं कतोरी में कपूर लेना है थोड़ा सा यानि क्यांफर या आपको किसी भी शॉप पर मिल जाएगा आप इसको तोड़के इसको पीस लीजिए कपूर में एंटी इंफिमेक्री, एंटी सब्टिक, एंटी फंगल और अंटी बक्टिजल परपर्टीज होने के कारण ये हमारे चहरे से पिंटल्स यानि दाने और अक्ने हो गए हैं उनको ठीक करता है या फिर आपके स्किन पर कोई भी खुजली या राशेज हो रहे हैं या कोई इसको भी ठीक करता है क्योंकि कपूर में आशी परपर्टीज होती हैं जो हमारे स्किन डिजीजिस को ठीक करने में मदद करती हैं और कपूर कई दवाईयों में भी यूज होता है तो इसको आप पीस लीजिए और कम से कम आपको ये लेना है आधा चम्मच पूर को पीसने के बाद अब आप इसमें डालेंगे कम से कम देड़ चम्मच नारियल का तेल आप किसी भी कंपनी का नारियल तेल ले लीजिए बस वो प्योर होना चाहिए नारियल तेल में मौस्टराइजिंग पॉपरटीज होती है जो हमारी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाती है साथ ही इसमें विटामिन E पाया जाता है जो हमारे चहरे पे एक अलगी चमक देता है अगर आपके चहरे पे दाग धब्बे हैं तो ये इसको हटाने में बहुत मदब करता है और आपके स्किन को सॉफ्ट स्मूथ और शाइनी बनाता है फिर आप इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए ये कुछ इस तरह का दिखाई देगा और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं 5-6 दिन तक अगर आप चाहें तो बनाईए और इसको रखिए अब आईए मैं आपको इसको लगाने का तरीका बताती हूँ इसको आपको अपने हैंड से यानि फिंगर से नहीं लगाना है आप एक कॉटन बॉल लीजिए कॉटन की मदद से यानि रूई की मदद से जहां जहां आपके चहरे पे दाग है या फिर जहां भी आप इसको लगाना चाहते हैं रूई की मदद से लगाईए और इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए और इसको चाहे तो आप रात भर भर भी रख सकते हैं आप इसको लगाता साथ दिन तक इस्तमाल करिए और आपको इसका फर्क नजर आने लगेगा तो दोस्तों ये था एक छोटा सा उपाए आपकी परेशानियों को दूर करने का अगर आप कोई अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप अपना ब्यूटी चानल का फेस्बुक पेज भी लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करिएगा जिससे वो भी इसका फायदा ले सके और हाँ अगर आपने अपना ब्यूटी चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजिए क्योंकि चैनल में बहुत अच्छे अच्छी वीडियो जाने वाली हैं जिन्हें आप मिस्स ना कर सकें मैं फिर से एक नई वीडियो लेकर आऊंगी तब तक के लिए बाई बाई और टेक कियर